आनमिक यात्राओं पर राम नुम्मी हो वारी जन्ति उसके लगादार हमले हो रहे हो उसके लोगों क्या कहेंगे क्या लगता है आपके हिंदुओं के कोई भी त्योहार हो और ये हिंदुओं के लिए मैं समयति चिंतन करने का विशे है हिंदुओं के चिंतन करना चाहिए तो पत्थर बाजी करते हैं जब वो 50% हो जाएंगे तो हिंदों की शव यात्रा भी निकलनी दूबर हो जाएगी इसलिए एक चिंता का विशय होना चाहिए हिंदू समाज के लिए कुछ गट चेरे नहीं एक समुदाय के लोग ही विशयस करजापर हिंदों की यात्रा ही निकलती है उस पर पत्थर भी भैकते हैं उस पर गोलिया भी वो चलाते हैं और कुछ लोग एक हद्राबाद से आवाज उठी है एक नेता की वो कह रहा है कि एक ही सम्परदाय के लोगों पर सिकंजा कसा जा रहा ओबेशी बताए इस देश को जब पत्थर मारने वाला अबदुल है अफजल है जाकिर है या कासिम है तो कारवाई तो उनी पर होगी ना उन पर कड़ी से कड़ी सजा फासी की सजा होनी चाहिए पहु संख्यक ये देश है हिंदों के त्योहारों पर इस तरह की ये गटना है शर्म ना गटना है लाउड स्पीकर को ले गई वाज चला इसका क्या जहेंगे लाउड स्पीकर देखें ये एक बड़ा विशह है आलपे संख्यकों ने कोट की बात को भी ठुकरा दिया था ठोकर मार करके उसका अतिरसकार किया था अब सीएम साहब ने कहा कल एक परीसर में ही लाउड स्पीकर बजने चाहिए तो सीएम साहब की बात का तो मैं उत्तर प्रदेश के योगी जी का धनिवाद करती हूं और स्वागत भी करती हूं उन्होंने अच्छी पहल की है लेकिन जो लोग लाउड स्पीकर के लिए पूरी जदो जहद के साथ लगे हूं उनका क्या होगा ना वो कोट को स्विकार करते हैं कोट की बात को छोकर मार देते हैं और ना ही वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंतरी की बात मानें गे मुझे ये विश्वास है उनको तो अपमान करना है हिंदु को भी टार्गेट बनाना है और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का भी अपमान करना है झाल मुख्यमंत्री का भी टार्गेट जो भी टार्गेट बनाना है